दोस्तों, आज के इस video में हम लोग जो हमारा यह 3 पिन प्लगटाप है उसका सही से हम कनेक्शन कैसे करें, कैसे हम इसमें तार को जोड़ें सही तरीके से कि अच्छे से हमारा plug top जो है वह कनेक्ट हो जाए। बहुत से लोग कई सारी गलतियां करते हैं इसमें। मैंने कई लोगों को अभी देखा है, चूँकि अभी मैंने रिसेंटली आज ही देखा कि एक बंदा कनेक्शन कर रहा था तो उसने कुछ इसमें गलतियां की जिसको मैंने नोटिस किया और देखा कि फिर मैंने उससे पूछा कि यह चीज़ किस लिए होती है, तो उसने बताया कि इसका तो कोई यूज़ ही नहीं होता है। तो मैंने सोचा बहुत सारे लोगों के मन में यह कन्फ्यूजन होगी, तो यह चीज़ आप जान लें ताकि आप सही तरीके से 3 पिन प्लगटाप कनेक्शन करना सीख जाएं। तो आइए देख लेते हैं। देखिए, जो हमारा 3 पिन प्लगटाप होता है इसमें देखिए यह 1 2 3, ये हमारे 3 टर्मिनल होते हैं जिसमें से एक हमारा फेस होता है। जो हमारा देखिए यहाँ पे देखिए लाइन लिखा हुआ है एल, तो ये लाइन है, मतलब यहाँ पर हमें फेस देना है जो कि हमारा राइट साइड में होता है, और यह हमारा न्यूट्रल है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें न्यूट्रल देना है। और यह ऊपर वाला जो पॉइंट है हमारा, ये देखिए यहाँ पर earthing का सिंबल बना हुआ है, ये देखिए earthing का सिंबल बना हुआ है, यह मतलब हमारा earthing का है। तो ये हमें 3 तार हैं, तो इन ये 3 टर्मिनल है हमारे, तो इनमें तीनों में हमें ला फेस, न्यूट्रल और अर्थ देना है। और भी कई सारी चीज़ें होती हैं जो कि आपको सही ढंग से जानना चाहिए और उसी तरह से आपको प्रॉपर तरीके से कनेक्शन करना चाहिए। तो आइए देखते हैं। देखिए, जो हमारा 3 पिन प्लगटाप होता है उसमें इसके साथ साथ और भी कई सारी चीज़ें होती हैं जो देखिए, जैसे कि ये हमारा plug top है, ठीक है, ये अंदर का इसका हिस्सा है। इसमें देखिए एक तो यह चीज़ होती है, इसका क्या काम होता है, ठीक है। उसके बाद यह एक स्ट्रिप थी लगी होती है, आपने देखा होगा, ये देखिए एक स्ट्रिप से लगी हुई है, आपने देख रहे होंगे आप। तो इसका भी एक यूज होता है, ऐसा नहीं है कि ये बेकार में कंपनी लगा के देती है। लोग क्या करते हैं, इसका यूज नहीं करते हैं, इसके ऊपर से कनेक्शन कर देते हैं, तो वह एक गलत तरीका है। आइए जानते हैं। देखिए, जैसे कि मेरे पास ये 3 तार हैं, जिसमें देखिए ये हमारा न्यूट्रल के लिए है, काला तार मेरा है, ठीक है, और ये लाल तार है, ये फेस के लिए है, और यह हरा तार है, देख लीजिए यह मेरा अर्थ के लिए है। तो देखिए इसको करने का तरीका यह होता है कनेक्शन, इसमें ये यह वाला हिस्सा होता है ना, यह होता है कि केबल हमारी मुड़े ना। एक्चुअली में होता क्या है, यहाँ से हमारी केबल इस तरह से मुड़ने लगती है, ठीक है, तो टूट जाती है हमारी केबल। तो उससे क्या होता है, हमारी जो फेस न्यूट्रल है हमारे वो शॉर्ट हो जाते हैं। तो ये इसीलिए यहाँ पे लगाया जाता है क्योंकि ये हिस्सा थोड़ा सा स्ट्रेट रहेगा और हमारी केबल यहाँ से टूटेगी नहीं। तो सबसे पहली बात तो यही होती है कि आपको जब भी आपको कनेक्शन करना है तो आपको सबसे पहली चीज़ इसमें यही ध्यान देनी है कि जो हमारा फेस, न्यूट्रल और ये जो हमारा अर्थ है, तो इस तरह से आप इन तीनों में इस तरह से आप इसको आप डाल दें।
ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि यह सबसे पहले आप कनेक्शन करने के दौरान सबसे पहले इसी को आपको डालना है। उसके बाद अब क्या करना है कि यह जो आपका यह जो स्ट्रिप होती है ना, इसको आपको सबसे पहले खोल लेना है। तो इसको आपको खोल करके इसको आप अलग कर लें एक हिस्से को। एक हिस्सा तो आप पड़ा ही रहने दें, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। एक, एक हिस्सा आपने खोल दिया, ये देखिए ये हमारा एक हिस्सा जो है हमारा ये खुल गया, एक खुल गया। अब यह देखिए हमारा ये ऐसे हमने टेढ़ा थोड़ा सा कर दिया, ठीक। अब यहाँ पर क्या है, अब हमें देखने देखिए यहाँ पर हमें क्या है, ये न्यूट्रल वाला है ना, तो न्यूट्रल वाले में हम न्यूट्रल को कनेक्ट कर देते हैं इस तरह से। तो इस तरह से हम यहाँ पर इस तरह से न्यूट्रल को डालें, ठीक है, और यहाँ पर इसे इस तरह से हम टाइट कर दें। इस तरह से हम न्यूट्रल को यहाँ पर टाइट कर दे रहे हैं, ठीक है। ये हमने न्यूट्रल को टाइट कर दिया। उसके बाद जो हमारा फेस बचा, फेस को हम ये उसको भी हम इसी तरह से यहाँ पर टाइट कर दें। यहाँ पर इस तरह से फेस को हम लगा दें। ये देखिए मैंने यहाँ पर फेस को लगा दिया, जैसे नॉर्मली सब लोग करते हैं। तो इस तरह से फेस को लगा करके भी आप इस तरह से टाइट कर दें अच्छे से। ये टाइट हो गया हमारा। उसके बाद जो हमारा बचा है अर्थ का पॉइंट, इसको भी आपको इस तरह से यहाँ पर लगा करके इसको थोड़ा सा लूज कर लें, ठीक है। इस तरह से आप थोड़ा सा इसको लूज कर लें और यहाँ पर ये इसको इस तरह से लगा दें, ठीक है, और इसको टाइट कर दें। ये हमारा देखिए अर्थ, न्यूट्रल और फेस, ये तीनों हमारे कनेक्ट हो गए ना। अब देखिए अब हमें करना क्या है, लोग गलती क्या करते हैं, इसको इस तरह से करके इसको नीचे लेके जाना है और इस स्लीव को ऊपर लेके आना है इस तरह से। यह स्लीव और इसके बाद आपको इस वाले पॉइंट को इसको ला करके इस तरह से, जैसे पहले जब आप नया plug top लेते हो जिस कंडीशन पर रहता है उसी कंडीशन पे आपको वापस करना है। देखिए ये तार नीचे चले गए, ये हमारी जो स्ट्रिप है यह ऊपर आ गई। अब इस स्ट्रिप में आप इस तरह से इसको डाल करके और आप टाइट कर दें, इस तरह से टाइट कर देंगे तो हमें बेनिफिट मिल जाएगा कि ये जो तार है हमारे ये किसी खिंचाव में नहीं आएंगे, ठीक है। ये देखिए ये पूरी तरह से अच्छे से हमारा कनेक्शन हो गया। उस बंदे ने क्या किया था, इस स्ट्रिप के ऊपर से उस तार को लेके चले गए थे, उससे दिक्कत यही हो गई थी कि जो तार था खिंच जाता हमारा, तो हमारा तार निकल जाता। तो उस चीज से बचने के लिए आपको क्या करना है, इस यह जो हमारी केबल है इसको इस स्ट्रिप के नीचे से ले जा करके हमें कनेक्शन करना है। मेन बात तो यही हो गई। और उसके बाद इस, इस चीज़ को आपको इस तरह से ही लगा देना, उससे क्या होगा कि जो केबल है हमारी वो हिलेगी नहीं। यह तरीका एकदम प्रॉपर तरीका है कनेक्शन करने का, ठीक है। स्ट्रिप को मेन चीज़ यही है कि आप स्ट्रिप को नीचे कर देंगे, उससे आपकी केबल की पकड़ मजबूत बनी रहेगी और अच्छे तरीके से आपका कनेक्शन हो जाएगा। उसके बाद अब आप सिंपल इसके ऊपर आप इस तरह से यहाँ पे इस तरह से आप इसको लगा करके ये हो गया, और आप इसको फिर अब आप टाइट कर देंगे तो आपका कनेक्शन जो है आपका हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपने ये आपका कनेक्शन आप इस तरह से इस तरह से इसको टाइट कर दें, आप कनेक्शन हो गया। मैंने दो चीज़ दो चीज़ें आपको बताई है, एक इसको भी आपको सही तरीके से लगाना है और नीचे जो यहाँ पे स्ट्रिप लगी हुई है केबल उसके नीचे रहेगी, उसके ऊपर आपकी स्ट्रिप आएगी। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस 3 पिन प्लग टॉप का कनेक्शन करना अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आप भविष्य में कभी भी इस तरह कोई गलती नहीं करेंगे और अपने साथियों को भी जिनको भी इस तरह से कनेक्शन करना नहीं आता है तो आप उनको भी बताएंगे, कभी वो कोई गलती करते हैं तो आप अच्छे से उनको बता देंगे। तो आज के इस video में बस इतना ही। नमस्कार दोस्तों।